जय हिंद। इस वीडियो में लोग Visagar financial service limited company पर बात करेंगे। देखिए, यह एक ऐसा पेनी स्टॉक है जो हमेशा प्रॉफिट मेकिंग रहा है, मतलब प्रॉफिटेबल कंपनी रही है। इसने हमेशा अपने निवेशकों को कमा कर दिया है, शानदार रिटर्न प्राप्त कराया है। लेकिन अभी पिछले कुछ दिनों से शेयर प्राइस नीचे जा रहा है, लेकिन जब से नीचे जा रहा है उसके पहले भी कमाई करा चुका है और कमाई कराने के बाद नीचे जा रहा है। लेकिन फिर भी जब शेयर प्राइस नीचे आ रहा है तो ऐसे में इसके जो शेयर होल्डर हैं उनके लिए चिंता का विषय होना स्वाभाविक है। तो इस वीडियो में आइए उसी चिंता को दूर करने का प्रयास करते हैं और जानने का प्रयास करते हैं डाउन ट्रेंड और कितना लंबा चलेगा, आखिर इसमें अपर सर्किट कब लगेगा ताकि शेयर प्राइस ऊपर जाए और फिर से एक शानदार मुनाफा प्राप्त हो। बिना किसी देरी के डायरेक्ट मुद्दे पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि ये जो Visagar financial services limited company है, यह काम क्या करती है। तो देखिए, ये एक एनबीएफसी कंपनी है। आपको पता है एनबीएफसी अर्थात non banking financial company, bank की तरह ही काम करती है और इसके अलावा यह सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज मार्केट में trading भी करती है। काम समझ गए। अब यहाँ आइए, देखिए इस कंपनी का मार्केट कैप है चौबीस करोड़ अस्सी लाख, अर्थात एक पेनी स्टॉक है। और शेयर प्राइस देखेंगे दो रुपया चौवन पैसा, मतलब अभी डाउन ट्रेंड में तो नीचे जा रहा है। हाई देखेंगे, हाई लगा चुका है छः रुपये संतानवे पैसा, मतलब इसको सात रुपया कह सकते हैं। और देखिए ये जो हाई लगाया है यह इसी एक माह पहले अट्ठाईस जनवरी को लगाया था। यहाँ समझेंगे आठ नवंबर से, पिछले साल आठ नवंबर से इस कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ और 28 जनवरी तक करीब करीब तीन माह तक कंपनी का share price up trend graph में रहा। यहाँ समझिए आठ नवंबर को जब कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ था उस समय इसका एक शेयर का प्राइस था पचास पैसा और पचास पैसा से तीन माह में उठकर आया सात रुपये के आसपास, मतलब इसने अपने पैसों को तीन माह में चौदह गुना किया है। मतलब जिन लोगों ने भी पचास पैसा पर इस कंपनी के शेयर को बाई किया होगा उनका पैसा चौदह गुना हो गया होगा। यह जो चौदह गुना रिटर्न आप देख रहे हैं यह सिर्फ Share Market में ही संभव है। और ऐसा नहीं कि क्वालिटी स्टॉक में, पेनी स्टॉक भी इतना शानदार रिटर्न देते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता कि ये रिटर्न किस कंपनी में और कब मिलेगा। अगर ये बातें पता होती तो हर एक कोई धनी बन जाता। देखिए रिटर्न्स की बात करते हैं, एक सप्ताह में कंपनी का अभी चूंकि डाउन ट्रेंड में है तो बाईस परसेंट निगेटिव में है, अर्थात बाईस परसेंट यह शेयर टूट चुका है एक सप्ताह में। एक माह में देखेंगे तो इकसठ परसेंट, लगभग बासठ परसेंट यह शेयर टूट चुका है। हालांकि इतना नहीं टूटना चाहिए था। एक साल का रिटर्न अभी भी बारह सौ बारह सौ परसेंट इसका पॉजिटिव में दिखा रहा है, मतलब एक साल में इस कंपनी ने बारह सौ परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। इस बारह सौ परसेंट का मतलब हुआ कि अगर साल भर पहले आप इसमें एक लाख रुपए लगाए होते हैं तो अब तक आपके तेरह लाख रुपए बन चुके होते हैं। जी, पेनी स्टॉक में संभव है, हर एक चीज़ संभव है, बस हमें यह पता होना चाहिए कि हमें इसमें एंट्री कब करना है और उससे भी ज़्यादा जरूरी कि इसमें निकालना कब है। जिन लोगों का भी पैसा चौदह गुना हुआ है वो बेशक समय पर निकल गए होंगे, वो अपना पैसा चौदह गुना करके निकले होंगे। अब समझिए इसका जो रेजिस्टेंस लेवल दो रुपया चौवन पैसा, अर्थात यह जो शेयर प्राइस है अभी तो डाउन ट्रेंड में, अगला दिन जब मार्केट खुलेगा तो ये इससे कम प्राइस पर ओपन होगा, तो यह जो अभी शेयर प्राइस है वही इसका रेजिस्टेंस लेवल हो जाएगा और सपोर्ट लेवल भी यही रहेगा। देखिए पचास पैसा से कंपनी का शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ था तो डायरेक्ट उठा, बीच में कहीं रुका नहीं, इसीलिए इसका कोई सपोर्ट लेवल नहीं होता है। यह जब धड़ाम होता है इस तरह का जब शेयर प्राइस तो लगातार नीचे की तरफ गिरते ही चला जाता है, बीच में कहीं रुकता नहीं है, इसलिए इसका कोई सपोर्ट लेवल नहीं है। तो मान लीजिए अभी जहां पर शेयर प्राइस है वही इसका सपोर्ट लेवल है और जो सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल की बात करेंगे तो वो पचास पैसा है, क्योंकि यहीं से इसका शेयर प्राइस उठना शुरू हुआ था। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये बातें समझ में आ रही होंगी। आर एस आई देखेंगे तो आर एस आई पच्चीस के आसपास आ गया है, हालांकि इतना नीचे नहीं आना चाहिए और एक माह में ऑलरेडी इकसठ परसेंट टूट चुका है, बासठ परसेंट के करीब कहेंगे।
इतना नहीं टूटना चाहिए। इसका बुक वैल्यू एक रुपये अठारह पैसा, इसका शेयर प्राइस लगभग लगभग मान लीजिए अपने बुक वैल्यू के आसपास तक आ गया है। यह जो शेयर प्राइस है बुक वैल्यू के नीचे नहीं जाएगा, बहुत उम्मीद है कि दो रुपये के आसपास तक आ सकता है, उससे नीचे नहीं जाएगा। अब आइए इसका फंडामेंटल देखते हैं। देखिए क्वार्टरली रिजल्ट की बात करते हैं। क्वार्टर टू में कंपनी को पाँच करोड़ बारह लाख का रेवेन्यू प्राप्त हुआ था, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर छियालीस करोड़ बानवे लाख का हो गया। और वहीं अगर प्रॉफिट की बात करें तो एक लाख सिर्फ प्रॉफिट हुआ था क्वार्टर टू में, और देखिए क्वार्टर थ्री में बढ़कर अड़तालीस लाख का मतलब प्रॉफिट सिर्फ इतना हुआ है तीन माह में कंपनी को, एक लाख से अड़तालीस lakh. Earning per share quarter two में जीरो जीरो था, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर पाँच रुपया हो गया है प्रति शेयर। मतलब जो क्वार्टरली नतीजे आए हैं वो तो बहुत दमदार आए हैं, और फिर भी कंपनी का शेयर प्राइस ऊपर नहीं जा रहा है, अपर सर्किट नहीं लग रहा है। यहाँ समझिए रिजर्व है कंपनी के पास पाँच करोड़, और पिछले दो तीन क्वार्टर से ऐसे ही पाँच पाँच करोड़ ही बने बने रह रहा है, ना कम हो रहा है ना ज़्यादा हो रहा है। कर्जा देखिए तीन करोड़ है, कर्जा धीरे धीरे बढ़ रहा है कंपनी के ऊपर, पिछले क्वार्टर टू क्वार्टर कम कर्जा इंक्रीज हो रहा है, कंपनी को इसे कम करने पर ध्यान देना चाहिए। असेट्स कंपनी के पास चौदह करोड़ दस लाख का है, यह भी बढ़ रहा है। और लायबिलिटीज़ देखेंगे तो लायबिलिटीज़ सिर्फ दो करोड़ उनतालीस लाख का है, लेकिन दिक्कत यह है कि यह भी बढ़ रहा है, इसको नहीं बढ़ना चाहिए। मतलब कर्जा और लायबिलिटीज़ कंपनी को दोनों कम करना चाहिए। बाकी ठीक है, फंडामेंटल कोई ख़राब नहीं है। इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है पाँच पॉइंट थ्री चार प्रतिशत और पब्लिक के पास चौरानवे पॉइंट छः छः प्रतिशत की हिस्सेदारी है। जैसा कि अमूमन हर एक पेनी शेयर में होता है, पब्लिक की हिस्सेदारी ज़्यादा होती है, तो इसमें भी पब्लिक ही ज़्यादा है। और वॉल्यूम की देखिए, वॉल्यूम आपको बताते हैं, इस कंपनी में जबकि आर एस आई पच्चीस आ गया और शेयर प्राइस अपने बुक वैल्यू के नज़दीक आ रहा है, फिर भी इसमें वॉल्यूम क्रिएट नहीं हो रहा है। देखिए फ्राइडे के दिन जब मार्केट ओपन था तो सिर्फ तीन लाख इसमें वॉल्यूम क्रिएट हुआ, उसके पिछले दिन यानी कि थर्सडे के दिन एक लाख ही क्रिएट हुआ, और एक सप्ताह में सिर्फ दो लाख ही वॉल्यूम क्रिएट हुआ है। मतलब जब तक इसमें वॉल्यूम क्रिएट नहीं होगा ना, शेयर में तेजी देखने को नहीं मिलेगी। मुझे लगता है कल से सोमवार है, कल से जब मार्केट ओपन होगा और बाजार में अगर अच्छी रौनक रही तो इसमें वॉल्यूम देखने को मिल सकता है। बाकी कंपनी ठीक है, कंपनी का बिजनेस मॉडल ठीक है, कंपनी का फंडामेंटल ठीक है। अगर आप इसमें फंसे हुए हैं तो आप बेशक इंतजार कीजिए, आपको मुनाफा होगा, बेचने की गलती नहीं कीजिएगा, कंपनी ठीक है। और जो नए लोग इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं बेशक कर सकते हैं, मौका है, अपॉर्चुनिटी है, लेकिन आप जब भी इसमें इन्वेस्टमेंट करें अपनी रिसर्च और एनालिसिस करके कीजिएगा, मेरे कहने पर नहीं कीजिएगा। उम्मीद करता हूँ आपको बातें समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर कीजिए, आप लोग लाइक नहीं करते मेरा मोटिवेशन खत्म हो जाता है, लाइक जरूर किया कीजिए। और आगे किस टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं वो भी बताइए, मैं लेकर हाजिर हो जाऊँगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।